गंगा नदी के जलस्तर में लगातार बढ़ातरी देखी जा रही है। सुल्तान गंज में गंगा नदी के जलस्तर में चार से पांच दिनों में दो मीटर से अधिक जलस्तर में बढ़ातरी दर्ज की गई। वहीं पहारी इलाकों में लगातार बारिश होने के बाद फिर से जलस्तर में बढ़ोतरी होनी की समभावना जताई जा रही है जलस्तर बढ़ने के बाद सुल्तान गंज उत्तरवाहिनी गंगा में स्नान करने वाले शर्थालूं के लिए बैरिकेटिंग को लगातार सिफ्ट किया जा रहा है बता दें जिलादिकारी ने खाट पर माइकिंग के निर्देश और दो बोट के साथ SDRF की टीम और दो नौका तैनाद किया हुआ है जिलादिकारी का कहना है कि गंगा के जलस्तर में लगातार बढ़ोतरी होगी इस हसाब से तयारी भी है SDRF के बोट है घातो पर बैरिकेटिंग को सिफ्ट किया जा रहा है जिस तरह से अब बिहार में बारिश हो रही है और ऐसे में गंगा के जलस्तर में बढ़ोतरी हो रही है लगातार बढ़ते जलस्तर के साथ बैरिकेटिंग को भी सिफ्ट कर लोगों पर्ध्यान रखा जा रहा है लिएरो रिपोर्ट न्यूस पियार लाइव पटना लगातार बढ़ते जलस्तर के साथ बैरिकेटिंग को भी सिफ्ट कर लोगों पर्ध्यान रहा है लगातार बढ़ते जलस्तर के साथ बैरिकेटिंग को भी सिफ्ट कर लोगों पर्ध्यान रहा है लगान बढ़ते जलस्तर के साथ बैरिकेटिंग बैरिके जलस्तर के साथ बैरिके पर्ध्यान बढ़ना ाइ 2 5 5 5 10 9 10 10 11